हेलो एब्रिवन वेल्कम तो माय चैनल डिटेल इंगलिश सोल्यूशन डियर फ्रेंड आज मैं आपको आपके यूपी वोड के क्लास 11 की पुईट्री जो है जो चैप्टर नमर 4 है जिसका नाम है टू माय नेटिव लैंड जिसको लिखा है है हैंड्री लूइस वीविएन डि जो जियो आज मैं इसको पढ़ाऊंगा इसको पढ़ाने से पहले मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूंगा अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं और आप मेरे नए वीवर्स हैं तो प्लीज बगल में जो रेट बर्टन बनी है सब्सक्राइबर को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन दबा दिजे लाइक कर लिजे और अपने दोस्तों के साथ ही सेर कर लिजे ताकि उनको बेश से फाइदा हो सके डियर फ्रेंड टू मारे नेटिव लैंड जो एक पोएम है 1831 में लिखी गई थी और इसको उस समय लिखी गई थी जब हमारे देश में ब् दुखी है इसलिए अपने देश के सम्मान के लिए अपने देश के साथ जो बुरा हो रहा है रहा है संस्कीत के साथ जो बुरा हो रहा है देश के संस्कीत के साथ जो बुरा हो रहा है उसको देखके बहुत दुखी है इसलिए उसने यह पोएम लिखा है यह पोएम क्या एक पुर्यम को पढ़के ही समझ में आएगा माइ कंट्री है मेरे देश इन दाय डेश इन दाय डेश दाय में तुम्हारा तेरा होता है जो तुम्हारे दिनों में आप गलोरी जो सम्मान हुआ करता था तुम्हारा पास्ट में बीत गया है इन दाय डेश तुम्हारे दिनों में अब glory जो सम्मान था तुम्हारा जो आभा थी जो प्रसिद्धी थी पास्ट वह पास्ट में बीच जाना होता है वह वह खत्म हो गया है कौन कह रहा है कभी कह रहा है क्या हुआ करता था अब ब्यूटियस एक सुन्दर हैलो मिन्स होता है प्रभा मंडल चारो तरफ जिसको बोलते हैं सर्की मिन्स घेरा राउंड मिन्स घुमा करता था दाई ब्रो मिन्स तुम्हारे सर के तुम्हारे सर के, अर्थ क्या हुआ, कि एक सुन्दर प्रभा मंडल, एक सुन्दर घेरा, एक सम्मानित घेरा, तुम्हारे ब्रो ब्रो में सर के चारो तरब घुमक करता था, अर्थ क्या हुआ, तुम्हारा सम्मान पूरे दुनिया में होता था, आगे देखिए, and worshiped तुम्हारी पूजा होती थी as deity जैसे देवी के समान दाउ वास्त दाउ मिस यू होता है वास्त ये पुराना सब्ध है वाष्ट मींस वाज होता है यह सब पुराने सब्ध है आज के 200 साल पहले यूज होते थी जो अप यूज नहीं होते मैं आपको इसलिए बता रहो कि आप लोग 11 में हो सकता है आपको यह सब दूना पता हो तो आप एक चीज़ अच्छे सब्सक्राइब वाश्च पहले करके पढ़े दाव वाश्च पहले करके पढ़ें तुमको भारतमाता के नाम से पूजा जाता था तुम्हारी पूजा होती थी वेर इस दाइ ग्लोरी वेर कहा है इस दाइ में तुम्हारा ग्लोरी में प्रतिभा वो प्रतिभा वो सम्मान वो प्रतिभा वो आभा जो तुम्हारे प्रसिद्धी फैली होई थी पूरी दिनिया में प्रतिभा कहां है तुम्हारा सम्मान होता है जो तुम्हारा सम्मान होता था जो तुम्हारी प्रतिभा थी जो पूरी दुनिया में तुम्हारे नाम का बचता था अब वो सब कहां है हर जगा भारत का नाम होता था अब प्रतिभा कहां चली गई आगे क्या कह रहा है इस नीचे आप लाशन अंत में इसका क्या अर्थ है सुनिए दा इगल पिनियन तुम्हारी जो इस्थित थी तुम एक बाज के समान थी और पिनियन निस तुम्हारे पंक थे तुम उड़ती थी अर्थवा तुम्हारे प्रसिद्धी पूरे दुनिया में सबसे उपर थी और तुम सबसे ऊपर और रही ती क्या कह रहा है डाइगल पिनियन तुम्हारी बाज रूपी जो पंक थे तुम पूरी दुनिया में प्रसिद्धी पा रही थी बाज सबसे ऊपर उड़ता है ना दाई प्नियन इज़ चेंड बढ़ दिया गया है डाउन नीचे अट लास्ट अर्थुआ तुम्हारा जो सम्मान पूरी दुनिया में होता था और बाज के समान तुम गीनी जाती थी बाज के समान तुम्हारा सम्मान होता था तुम्हारी इस्थितेक बाज के समान थी सबसे उच्छे उपर उड़ने वाली थी आज के दो चारसो पांसो साल पहले हमारा देश फूरी दुनिया में सबसे ऊपर था लोग हमारे दुनिया में ब्यापार करने के लिए तो वही कह रहा है तो यह पिनियन इस चेंज डाउन एट लास्ट अर्थुआ कि तुहारे सम्मान को लोगोंने बांध के नीचे कर दिया तुहारे सम में पढ़े रहना मिट्टी में धूल दूसित हो जाना जमीन में पढ़ जाना एंड ग्रोबलिंग इन दा लवली लवली मिन्स नीचे द्रेश्ट में दूल आट मिस और दाव मिस यू अब फिर दाव आर इधर कर लिजे इसको यहां पर करके पढ़िए तब समाज में अग जमीन में पढ़े हुई है यह तुम्हारी तुम जमीन में पढ़ी हुई हो तुम्हारी इस ती जमीन में आके गिर गई है यह तुम्हारी सम्मान धूम धूल धूमिल हो गई है तुम्हारी सम्मान सम्मान मिट्टी में मिल गया है आगी क्या कह रहा है दाई मिस तुम्हारा मिनस्टरमित वाले गायग हैट मैं है ज हैङ है पुरान ना सब्द है नोडी में माला होताएं पुष हम क्या कहराह है क्या कि दाइ मनिश्टर मंश्टरल तुमहारे गायकों के पास हैट न नहीं है कवर बुनने के लिए ऐसो ममच यहां गीत हूंट Charter बनाएगा किस civ सब्सक्राइब करते थे देश के लिए राष्ट के पर देश्ट के लिए अच्छिया करते थे उनकी पास जब अयसी शब्सक्रान सब्सक्राइब को बुनने के लिए द् Failure के लिए फारदी मेस तुम21 से बस्टाइब से पर अदिस करना यह पर होता है still पी सिवाई के अलावा पयां इस स्वाइन के अलावा दस सैड़ में दुख्र में lions कहानी आपढ़ाई मैस तेरे मिजृ цен परेसानियों के कष्ट के क्या है क्या कह रहा है दमिनिस्टर है नो रीथ कोई भी माला गायकों के पास नहीं है तूभी बुनने के लिए भार्दी तुम्हारे लिए सेव सिवाए दस्तायड इस्टोरी आप दाई मेजिरी तुम्हारे कष्ट के दुखर कहानियों को कहने के अ कि सारी आभा विदेशी उन्हें नश्ट कर दी है तुम्हारे पास के वर दुख ही दुख बचा है तो आप इस देश की गाएकों के पास तुम्हारे दुख को गाने के अलावा तुम्हारे सुख या तुम्हारे संपनता तुम्हारे प्रसनता के बारे में कहने के लिए गाने के लिए कोई भी सब्द नहीं बच्चे हैं अब आगे क्या कह रहा है वेल ठीक है लेट मी डाइब डाइब में इस पानी में जो गोता खोर होते हैं सो पानी के अंदर जाने दो लुदुध म मुझे समय के अंदर जाने जो अर्थम मुझे लेखक के समय से 182 योती यहार जाने दो पंदरा सो शोला सो कि उस समय में जाने दो कह रहा है हागे and bring लाने दो from कहां से out of the ages उन पुराने समय से कब से जब तुम्हारा सम्मान होता था राम क्या कहा रहा है from out the ages ages पुराने समय से अर्थव उस समय से मुझे लाने दो क्या लाने दो that have rolled have जो हो चुका है रोल्ड के पर प्रिजेंट परफेक्ट है डोल्ड में बीच जाना चल जाना जो जा चुका है जो खत्म हो चुका है क्या तुम्हारा आभा and क्या लाना है a few small fragments a few छोटे small means a few means totally a few means छोटे प्रेमेंट मिन्स घंड आप दो जो टूटे हुए सब्लाइम मिस सम्मान के प्रतिभा के परसिधी के तुम्हारे परसिदी के जो चोटे चोटे कण है जो चोटे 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 टुक्रे हैं उसको हम्हें लाने दो इसको फिर से समझजी है well ठीक है let me dive into the depth of time let me dive मुझे जाने दो into the depth of time समय के घराई में and bring लाने दो from out of the age उस समय से पुराने समय से लाने दो that है रोल जो जा चुका है क्या जा चुका है a few small fragments छोटे-छोटे टुकड को खंडो को आप दी जिए रेक्स में टूटे हुए सब्लाइम में प्रसिद्धी के उन प्रसिद्धी के छोटे छोटे टुकडो को मुझे ढोन के पुना लाने दो फूच जिसको हम मनुस्यों की आंके में निवर मौर कभी नहीं मौर मिस आगे बिहोल्ड मिस देखना जिसको हम मनुस्यों के आंके कभी नहीं देख पाएं नहीं जान सकते and let the garden अहो जाने दो garden में सम्मान उपहार यही मेरा उपहार हो जाने दो आप my labor मेरे परिस्रम का जो मैं तुम्हारी प्रतिबार ढूड़ के लाऊंगा जो मैं तुम्हारे सम्मान तुम्हारे इतिहास से कुछ चीज़े ढूण के लाओंगा तुम्हारे लिए वही क्या होगा मेरे परिष्रम का क्या होगा उपहार होगा and let the garden यही हो जाने दो क्या garden में उपहार सम्मान आप मैं लेवर भी मेरे परिष्रम का knраш मैं फालेंड कंट्री हर मेरे हर यही दुखी देश इविए गुलाम देश वन काइंड विस यही एक दयालू विस फॉरॵ दि दमिस यही दयालू विसं जो है तुम्हारे वी यह तुमसे यही आसर करता हूं तुम्हारे लिए भगवान से प्रातना करता हूं थैंक्यू सो मच उमीद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक सेर और सस्क्राइब जरूर करतीजे है ना और दोस्तों चाहिए कोई प्रॉबलम हो आपको मेरे पॉएम से डिट तो प्लीज नीचे कमेंट बग आप मेरे साथ बने रहिए आपके यूपी बोट की ग्रैमर हर चीज कोई भी स्लेबस बच्चे करने में सारा कम्प्रीट करूंगा तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू सो मच कल मिलेंगे नए पूम के साथ जिसको अमेरिका राइटन दे लिखाया वॉल्ट मिट्मन कौन सी प मच